इंटरनेशनल रिलेशंस जो है, ये बात समझिएगा कि कुछ काम की बातें होती हैं इंटरनेशनल रिलेशन में। जैसे आप देखोगे तो प्री के सिलेबस में अलग से मेंशन नहीं है, मेंशन नहीं है। जैसे आप अगर मेंस का सिलेबस देखोगे तो वहाँ पे IR अंतर्राष्ट्रीय संबंध साफ साफ मेंशन्ड है, है ना, और बहुत सारी चीजें अलग से वहां पे गिवन है कि भारत उसके पड़ोसी देश, ठीक है, विकासशील देशों का भारत, विकासशील देशों की नीतियों का भारत पर पड़ने वाला प्रभाव, ठीक है। फिर आप देखोगे विकसित देशों का भारत, भारत पर पड़ने वाला प्रभाव, अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं, ठीक है, ये सब सिलेबस, सिलेबस उम्मीद है, है ना, उम्मीद है कि आप लोग सिलेबस फॉलो कर रहे होगे। मैं इस बात को मानता हूं, मैं आप लोग को सबको मानता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे बच्चे हैं और मेरी बातें ध्यान से सुनते होगे। तो जो मैंने सिलेबस के लिए कहा था कि डेली पांच मिनट दस मिनट सिलेबस देखना है, तो इसमें से एक बच्चा भी ऐसा नहीं होगा जो ऐसा नहीं कर रहा होगा। तो मुझे आप लोग पे पूरा भरोसा है, ठीक है। अब मेरी बात समझिएगा कि ये जो है इंटरनेशनल रिलेशन जो आ, है, मेंस में तो क्लियर गिवन है, लेकिन प्री में ऐसा अलग से गिवन नहीं है कि प्री में कुछ सिलेबस बहुत ही आप कह सकते हो डिकोडेड नहीं है, डिकोडेड नहीं है। तो प्री में भी इंटरनेशनल रिलेशन करेंट अफेयर्स पे हम लोग मान लेते हैं कि हाँ इंटरनेशनल रिलेशन है, ठीक है। तो करेंट अफेयर्स जो प्रीलिम्स का है उसमें हम लोग मान लेते हैं कि इंटरनेशनल रिलेशन है, अलग से मेंशन नहीं है प्री में, ठीक है। तो हम लोग मान लेते हैं जो राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय महत्व की घटनाएं बोलता है ना उसमें है। अगर आपने UPSC का पी, प्री का पेपर देखा होगा तो इस बार क्वेश्चन कैसे पूछा था, शरणार्थियों पर प्रश्न पूछा था, सूडान में शरणार्थियों पर, ठीक है। तो सूडान में शरणार्थियों पर प्रश्न पूछा था। लेक पूछा था, जो लेक है ना माक्विनी करके लेक थी, जो कौन सी लेक थी जो सूख रही थी बहुत तेजी से, उस लेक के बारे में पूछा था। ऐसे करके UPSC UPPSC क्या करती है, करेंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछती है, जनरल क्वेश्चन करेंट अफेयर से पूछती है, है ना। फिर आप देखोगे किसी साल करेंट अफेयर्स से पूछा, कोई इंस्टीट्यूट के बारे में पूछ दिया, कभी पूछ देगा हाल में सुर्खियों में रहे क्वाड क्या है, ठीक है। कभी रहेगा, कभी क्वेश्चन पूछ देगा कि हाल में चर्चा में रहा एस फोर हंड्रेड क्या है। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन, एकदम basic direct question current affairs का UPSC UPPSC पूछ देगी। तो इसकी हमारी तैयारी भी ऐसी होगी। तो जब हम प्री के लिए अप्रोच से पढ़ेंगे तो प्री के लिए क्या अप्रोच से पढ़ेंगे, बेसिक अंडरस्टैंडिंग, बेसिक अंडरस्टैंडिंग कि ये क्या है, नया कीवर्ड्स कौन सा चला, कौन सी नई घटनाएं हैं। तो प्री के लिए हम फोकस करेंगे पूरी तरह से करेंट अफेयर्स पर। लेकिन जब बात आती है मेंस की, तो मेंस के लिए फोकस करेंगे बैकग्राउंड, और बैकग्राउंड किस चीज का, जो सिलेबस में गिवन है, जो सिलेबस में अंतर्राष्ट्रीय संबंध के जो सिलेबस में गिवन है उस बैकग्राउंड पे। तो IR पढ़ने का हमारा अप्रोच यही रहेगा। बेसिकली IR के अगर आप क्वेश्चंस देखोगे मेंस के, ठीक है, अगर मेंस के क्वेश्चन देखोगे, है ना, चूंकि ध्रुव में जो ध्रुव बैच है ना 500 प्लस वाला, जिसमें जीएस हम लोग 500 क्वेश्चंस के माध्यम से करा रहे हैं, उसमें IR मैं ही पढ़ाऊंगा, ठीक है, IR मैं ही पढ़ाऊंगा। तो यहाँ पे ऐसे समझ लो कि मैं यहाँ पे भी बहुत ढंग से पढ़ाने वाला हूँ IR, ठीक है, ताकि आपका प्री मेंस कोई भी क्वेश्चन वहां पे बचे नहीं।
तो जो मेंस में भी प्रश्न आता है ना, एक आध साल छोड़ दीजिए, अगर जैसे एक दो साल ऐसा हो सकता है कि बहुत बेसिक क्वेश्चन UPSC पूछ दे, एक आध साल की बात अलग है, भांग खा के कोई पेपर बना दिया तो ऊट पटांग प्रश्न पूछ दिया। जनरली आप देखोगे तो UPSC यूपीपीसीएस करंट में जो चीजें न्यूज में रहती है वही पूछते हैं, वही मेंस में भी वही चीजें पूछते हैं जो करंट में न्यूज में। बस आपको करना क्या होता है, कुछ बैकग्राउंड आपको चाहिए होता है, कुछ बैकग्राउंड आपको चाहिए होता है। जैसे अभी इस साल आपने यूपी पीसीएस का अगर पेपर देखा होगा तो यूपी पीसीएस में क्या पूछा, यूपी पीसीएस पूछा भारत नेपाल संबंध, ठीक है, ठीक है, तो यूपी पीसीएस में पूछा होगा भारत नेपाल संबंध। अगर आप लास्ट ईयर देखोगे तो पूछ रहे थे डब्ल्यू एच ओ, है ना, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पूछ रहे थे, कभी ट्रिप्स पे पूछते हैं। और जो सबसे फेमस टॉपिक है जो कि यूपी पीसीएस UPSC पूछता है बार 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 बार, वो आपके सामने है डब्ल्यूटीओ, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि ये हमारी इकोनॉमिक्स पे भी इंपैक्ट डालता है, ये हमारे इंटरनेशनल रिलेशंस पर भी इंपैक्ट डालता है। और सिलेबस का पार्ट क्या है, सिलेबस में सीधे सीधे लगा है विकासशील और विकसित देशों की नीतियां और भारत पर उनका प्रभाव। तो ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है, ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है, मेंस के नजरिए से ये सारे इंटरनेशनल रिलेशन के टॉपिक्स। तो जो विजन की जो मंथली मैगजीन हम लोग कर रहे हैं, यहां पर भरपूर मात्रा में कंटेंट दिया होता है। तो अगर आप मंथली मैगजीन 12 महीने की फॉलो कर लेते हो या 10 महीने की फॉलो कर लेते हो तो IR के लिए, ठीक है, IR के लिए इससे अलग आपको कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। तो इंटरनेशनल के लिए, इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए केवल और केवल आप यही पढ़िए, है ना, केवल और केवल आप यही पढ़िए, क्या, करेंट अफ़ेयर्स और ऐसा जिसमें बैकग्राउंड दिया हो। तो देखो जैसे ये जो करेंट अफ़ेयर्स हमारे सामने है, यहां पर बैकग्राउंड दिया हुआ है, बैकग्राउंड दिया हुआ है तो आपके लिए बस क्या हो जाएगा, आपको केवल ये पढ़ना है बस, और मेंस के दो चार क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेने हैं, ठीक है, मेंस के दो चार क्वेश्चन अटेम्प्ट करने आपका काम बन जाएगा।